आकाशवाणी से प्रस्तुत है मंदसौर जिले की चिट्ठी, आलेख दीपक शर्मा, वाचन स्वर शरद बाघेला। मंदसौर जिले में दीपावली का पर्व उत्साह के साथ मनाया जा रहा है। दीपोत्सव की पूर्व संध्या पर बाजारों में लोगों ने जमकर खरीदारी की। एक ओर जहां पूजा सामग्री, आतिशबाजी की खरीदारी की गई, वहीं नए वाहन और आभूषण भी खरीदे गए। आतिशबाजी के लिए जिला प्रशासन और नगर पालिका में पटाखा बाजार के लिए दो व्यापारियों ने पंजीयन कराया। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने 29 अक्टूबर को वर्चुअल माध्यम से मंदसौर सहित प्रदेश के तीन मेडिकल कॉलेजों का लोकार्पण किया। उन्होंने इस अवसर पर पांच नर्सिंग कॉलेज का भूमि पूजन भी किया। नवनिर्मित सुंदरलाल पटवा शासकीय चिकित्सा महाविद्यालय मंदसौर का निर्माण 300 करोड़ से अधिक की लागत से किया गया। वहीं यहाँ चौदह दशमलव आठ शून्य करोड़ से नर्सिंग कॉलेज बनाया जा रहा है। मंदसौर में आयोजित राज्य स्तरीय कार्यक्रम में मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव और उप मुख्यमंत्री जगदीश देवड़ा शामिल हुए। उन्होंने जिले में एक सौ सड़सठ करोड़ के विकास कार्यों का लोकार्पण व भूमि पूजन किया। वहीं मुख्यमंत्री ने 512 चिकित्सकों को नियुक्ति पत्र भी प्रदान किए और प्रदेश के इक्यासी लाख किसानों को एक हजार छह सौ बयालीस करोड़ की द्वितीय किश्त का हितलाभ भी प्रदान किया। पिछले दिनों केंद्र सरकार ने विभिन्न मंत्रालयों से जुड़ी 24 संसदीय समितियों का गठन किया। इसमें सांसद सुधीर गुप्ता को उद्योग समिति का अध्यक्ष बनाया गया। इस समिति को देश के वाणिज्य, व्यापार नीतियों और आर्थिक विकास से संबंधित मुद्दों पर विधायी निगरानी करने का काम सौंपा गया है। मंदसौर जिले में प्रधानमंत्री सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के क्रियान्वयन के लिए जिला स्तरीय समिति की बैठक आयोजित की गई। बैठक के दौरान सरपंचों को प्रधानमंत्री सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के बारे में जानकारी देते हुए बताया कि पाँच हजार से अधिक आबादी वाले सभी गांवों में छह माह तक प्रतिस्पर्धा कराई जाएगी। जिस गांव की प्रगति सबसे अच्छी होगी उसका चयन आदर्श सौर ग्राम के रूप में किया जाएगा। मंदसौर जिले में पिछले दिनों विश्व रेबीज दिवस मनाया गया। इस अवसर पर रेबीज को लेकर आम जन को जागरूक करने के लिए ग्राम दौलतपुरा में नर्सिंग विद्यार्थियों द्वारा नुक्कड़ नाटक कर जागरूक किया गया। बीते दिनों पीएम श्री जवाहर नवोदय विद्यालय लदुना के आठ छात्रों का चयन राष्ट्रीय स्तर की प्रतियोगिता के लिए हुआ। बीते दिनों गांधी सागर अभ्यारण्य में प्रचलित चीता पुनर्स्थापन योजना के अंतर्गत 28 चीतल छोड़े गए। अब तक गांधी सागर वन्यजीव अभ्यारण्य में कुल 434 चीतल छोड़े गए हैं। अभ्यारण्य क्षेत्र में 1250 चीतल छोड़े जाना है। दो से आठ अक्टूबर तक जिले में मद्य निषेध सप्ताह मनाया गया। इस दौरान जन जागरूकता के विभिन्न आयोजन के माध्यम से आम जन को नशे के दुष्परिणाम के बारे में जागरूक किया गया। 9 अक्टूबर को करीब डेढ़ माह बाद भगवान पशुपतिनाथ मंदिर में रखी दान पेटियों को खोला गया। दो दिन चली गणना में भक्तों ने भगवान पशुपतिनाथ को 19 लाख से अधिक की राशि, विदेशी मुद्राएं और चांदी भगवान को अर्पण की। अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस के अवसर पर मंदसौर में शक्ति संवाद एवं साइबर सुरक्षा विषय पर जागरूकता कार्यशाला का आयोजन किया गया। प्रतिभागियों को साइबर फ्रॉड से बचने के लिए आवश्यक सावधानियां रखने और जागरूक रहने की जानकारी दी गई। दशहरे के पर्व पर मंदसौर पुलिस लाइन में जिला स्तरीय शस्त्र पूजन का आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम में सांसद सुधीर गुप्ता, राज्यसभा सांसद बंसीलाल गुर्जर, कलेक्टर अदिति गर्ग, एसपी अभिषेक आनंद शामिल हुए।
बीते दिनों सीतामऊ तहसील के बपच्चिया गाँव में साढ़े बारह करोड़ की पचास हेक्टेयर शासकीय ज़मीन पर अतिक्रमण हटाने की कार्रवाई की गई। ज़िले में अड़सठ केंद्रों पर सोयाबीन उपार्जन के लिए पंजीयन 20 अक्टूबर तक कराए गए। ज़िले में उपार्जन के लिए पच्चीस हज़ार किसानों ने पंजीयन करवाया है। सोयाबीन खरीदी के लिए मंदसौर ज़िले में 35 केंद्र बनाए गए हैं। 25 अक्टूबर से 31 दिसंबर तक शासकीय दर चार हज़ार आठ सौ बयानवे रुपये प्रति क्विंटल पर सोयाबीन खरीदी की जाएगी। 21 अक्टूबर को पुलिस स्मृति दिवस के अवसर पर मंदसौर पुलिस लाइन में परेड का आयोजन कर पुलिस स्मृति दिवस मनाया गया। परेड के बाद वीरगति को प्राप्त हुए वीर जवानों को श्रद्धा सुमन अर्पित किए गए और उनके कार्यों को याद किया गया। मंदसौर ज़िले के सीतामऊ आईटीआई कॉलेज में जिला स्तरीय रोज़गार मेले का आयोजन किया गया। मेले में कुल दो सौ छप्पन युवाओं ने पंजीयन करवाया था। इस मेले में विभिन्न कंपनियों द्वारा एक सौ बावन युवाओं को ऑफ़र लेटर प्रदान किए गए। मंदसौर शहर के नूतन स्टेडियम में जाबाली कप क्रिकेट टूर्नामेंट प्रतियोगिता के समापन अवसर पर महिला एवं बाल विकास विभाग और ज़िले की प्रभारी मंत्री निर्मला भूरिया शामिल हुई। टूर्नामेंट में परवेलिया की टीम ने फाइनल मैच जीता। वहीं पिपलिया जोधा की टीम उपविजेता रही। विजेता टीम को इकतीस हज़ार और उपविजेता टीम को ग्यारह हज़ार रुपए का इनाम दिया गया। मंदसौर ज़िले की चिट्ठी समाप्त हुई।